जय हिंद दोस्तों, आज का वीडियो में, आज का सेशन में आप लोग का स्वागत है। आज हम लोग garage and repair workshop HUBLI का टेक्नीशियन थ्री पेपर सॉल्व करेंगे, जो कि आप लोग का पाँच मार्च 2022 को कंडक्ट हुआ था। तो चलिए क्वेश्चन में चलते हैं और देखते हैं आप लोग के लिए क्या क्वेश्चन है। तो जैसे कि पहला क्वेश्चन में हम लोग देख रहे हैं, in which country was five S invented. ये देखिए यहीं पर पूछ रहे हैं, जो आप लोग का फाइव एस प्रिंसिपल होता है, जो कि आप लोग का फैक्ट्री में कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में यूज किया जाता है, तो इसका जो आप लोग का जो आविष्कार हुआ था कौन सा देश में हुआ था, यही क्वेश्चन है। फाइव एस का आप लोग का आविष्कार जो आप लोग का इन्वेंशन हुआ था, ये किया था आप लोग का जापान में हुआ था, याद रखिए। ऑप्शन बी के साथ चलिए। तो जैसे कि आप लोग जो फाइव एस टर्म जो यूज करते हैं, ये जो फाइव एस प्रिंसिपल यूज होता है, कोई भी फैक्ट्री कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में आप लोग का जो प्रोडक्शन का लेवल, प्रोडक्शन का आप लोग का जो <clears throat> production में आप लोग का तरक्की हो, या वर्क प्लेस में आप लोग का क्लीन क्लीनिंगनेस हो, ऑर्गेनाइज्ड हो, सेफ एनवायरनमेंट हो, आप लोग का इम्प्रूव इम्प्रूवमेंट होगा वर्क कल्चर में, यही सब के लिए आप लोग का फाइव एस प्रिंसिपल यूज किया जाता है, जिसमें कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का हर तरीके से आप लोग का इम्प्रूवमेंट होता है। प्रोडक्शन तो इम्प्रूवमेंट होता ही होता है, इसके साथ साथ आप लोग का वर्किंग कल्चर भी इम्प्रूवमेंट होता है। तो चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Which of the following is not the one of the steps of the five S method. ये फाइव एस मेथड में ये नीचे दिया गया जो आप लोग का चार ऑप्शन में, इसमें से कौन सा स्टेप नहीं है पूछ रहे हैं। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, ये साइन जो है इसका स्टेप है, एक स्टेप है, शॉर्ट भी है और आप लोग का सस्टेन भी है, लेकिन आप लोग का जो स्पेशलाइज है ये आप लोग का ऑप्शन में है नहीं। तो जैसे कि आप लोग इसमें पांच जो आप लोग का स्टेप होता है, पांच टर्म होता है, उसको देख लेते हैं। जैसे कि आप लोग का ये जो फाइव एस प्रिंसिपल है, इसमें आप लोग का पहला जो आप लोग का जो स्टेप है या पहला आप लोग का जो टर्म है, ये देखिए सेरी है, जिसका कि आप लोग का मीनिंग है शॉर्ट है। ये जापानीज टर्म है, इसको हम लोग यूज करते हैं जापानीज टर्म फाइव एस। इसका आप लोग का मीनिंग देखते चलिए। ये सेरी है पहला वर्ड, पहला स्टेप, जिसका कि मतलब है शॉर्ट है, शॉर्टिंग करना। इसके बाद है सैटन है, याद रखिए सैटन। तो ये इसका आप लोग का मीनिंग क्या हो गया, सेट इन ऑर्डर, एक ऑर्डर में सेट करके रखिए।
उसी हिसाब से तीसरा, तीस, आप लोग का तीसरा स्टेप हो जाएगा सेइसो हो जाएगा, जिसका कि मीनिंग है साइनिंग है, साइन है। उसके बाद आप लोग का सेकेस्तु है, जिसका कि मीनिंग है स्टैंडर्डाइज है, स्टैंडर्ड है। और लास्ट में आप लोग का देखिए सिटसुके है, सिटसुके, इसका मीनिंग होता है सस्टेन होता है। इसी हिसाब से ये जो फाइव एस टर्म जो यूज किया जाता है, जिसको कि जापान ने इन्वेंशन किया था, जो कि आप लोग का ऑर्गेनाइजेशन फैक्ट्री इस सब में यूज होता है, बेहतरीन आप लोग का प्रोडक्शन के लिए, बेहतरीन वर्क कल्चर के लिए। तो चलिए फिर देखते हैं next question, what is the purpose of five S system in the work place. Work place में जो फाइव एस सिस्टम हम लोग कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में इसको यूज करते हैं, तो इसका आप लोग का पर्पोज क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, यहीं पर यही पूछा है। तो यहीं पर देखिए इसका जो काम होता है ऑर्गेनाइजेशन, ये देखिए इसके, उसके बाद ऑर्गेनाइज होगा, इसके बाद क्लीनिंगनेस होगा, इसके बाद आप लोग का एफिशिएंसी होगा, उसके बाद आप लोग का D all of the above हो जाएगा। तो यही जो आप लोग का जो फाइव एस सिस्टम जो यूज करते हैं कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में क्लीनिंग क्लीनिंगनेस भी बढ़ता है, आप लोग का स्वच्छता भी बढ़ेगा, संगठित होगा, संगठन होगा, और आप लोग का इसमें एफिशिएंसी भी बढ़ेगा, दक्षता भी बढ़ेगा। तो ऑप्शन डी के साथ चलिए। Phases of five S are you in when you clean machine, windows, floor etcetera. ये देखिए which phase of five S, ये देखिए यहीं पर पूछ रहे हैं which phase of five S are you in when you clean machines, window, floors etcetera. तो यहीं पर देखिए, यहीं पर आप लोग का जो फाइव एस का जैसे कि ऊपर में आप लोग का डिस्कस हुआ है, इसी अनुसार आप लोग का देखिए यहीं पर जो क्लीन मशीन पूछ रहा है, क्लीनिंग मशीन, विंडोज, फ्लोर, ये सब जो पूछ रहा है आप लोग का, ये क्या चीज़ के लिए है, ये साइन वर्ड के लिए है, ये साइन वर्ड के लिए है, जिससे कि जापानीज टर्म में हम लोग का सेइसो बोल के बोला जाता है। तो आप लोग का कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर क्लीनिंग अगर ठीक रहेगा, साइनिंग रहेगा, तब जाके ये आप लोग का फाइव एस के अंतर्गत आएगा। तो याद रखिए आप लोग का जो क्लीनिंग मशीन, विंडोज, फ्लोर, ये सब आप लोग का ये सेइसो स्टेप के अंतर्गत आता है, जिसका मीनिंग आप लोग का साइन होता है। तो ऑप्शन बी के साथ चलिए।
Permissible variation in wheel tread diameter for four wheeled trolley ICF BML on the same axle on broad gauge. ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है, जब भी हम लोग व्हील चेंज करेंगे तो आप लोग का परमिसिबल जो वेरिएशन व्हील ट्रेड डायमीटर रहेगा ये पूछ रहा है आप लोग का आईसीएफ और बीएमएल आप लोग का कोच के लिए ब्रॉड गेज के लिए पूछ रहा है, जो कि आप लोग का जो हमेशा याद रखिए कि वेरिएशन जो होगा व्हील ट्रेड डायमीटर अगर सेम एक्सेल में होता है तो 0.5 एम एम होगा या 0.50 एम एम होगा। तो इसको थोड़ा देख लेते हैं कोच के लिए। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं आप लोग का सेम एक्सेल के लिए सेम बोगी में या ट्रॉली में और आप लोग का सेम कोच में या आप लोग का वागन में ये होता है। तो कोच के लिए देखते हैं, जैसे कि आप लोग का क्वेश्चन आईसीएफ कोच और बीएमएल कोच के लिए है, तो सेम एक्सेल में देखेंगे जब भी व्हील आप लोग चेंज करेंगे तो इसमें परमिसिबल वेरिएशन कितना होगा। तो सेम एक्सेल के लिए आप लोग का ये कोच के लिए 0.5 हो जाएगा सेम एक्सेल में। उसी हिसाब से बोगी में देखिए, बोगी में हो जाएगा आप लोग का 5 एम एम हो जाएगा और आप लोग का कोच में हो जाएगा 13 एम एम, ये याद रखिए। इसी हिसाब से अगर वागन में चलेंगे, गुड्स में चलेंगे तो गुड्स में ये देखिए कोच कोचिंग हो या गुड्स हो, सेम एक्सेल में 0.5 एम एम होता है। उसी हिसाब से आप लोग का वागन के लिए एक बोगी में सेम बोगी में आप लोग का 13 एम एम होगा और आप लोग का सेम वागन में आप लोग का 25 एम एम हो जाएगा, ये याद रखिए। आप लोग का कोच में सेम एक्सेल में 0.5, उसके बाद सेम बोगी या ट्रॉली में 5 एम एम, उसके बाद सेम कोच में 13 एम एम, उसी हिसाब से वागन में सेम एक्सेल में zero five, zero point five M M, वही सेम होगा दोनों का। इसी हिसाब से आप लोग का बोगी में सेम ट्रॉली में वागन के लिए 13 एम एम और आप लोग का कोच, सॉरी वागन के लिए आप लोग का 25 एम एम होगा, याद रखिए। The axle load of AC coaches, ये देखिए एक्सेल लोड पूछा है एसी कोच के लिए, आप लोग का आईसीएफ एसी कोच में एक्सेल लोड 16.25 टन होता है। इसी हिसाब से नॉन एसी में चलेंगे, नॉन एसी कोच आईसीएफ का, तो ये 13 टन होता है। ये बार बार रिपीट हो रहा है, बढ़िया से याद रखिए। आप लोग का एक्सेल लोड जो होता है आप लोग का एसी कोच के लिए 16.25 टन और नॉन एसी के लिए आप लोग का 13 टन होता है। Minimum shop issue size of ICF solid wheel for PH coaches, ये देखिए आप लोग का जो शॉप इशू साइज होता है, जो आप लोग का मिनिमम शॉप इशू साइज होगा आईसीएफ कोच के लिए, जब भी आप लोग का जो कोच निकलेगा आप लोग का, तो इसमें मिनिमम शॉप साइज जो यूज किया जाएगा, अलाउड किया जाएगा आप लोग का व्हील के लिए, तो ये होगा पीओच में जो आप लोग का मिनिमम शॉप इशू साइज आफ्टर पीओच के बाद निकलता है तो मिनिमम आप लोग का कितना होना चाहिए, eight thirty seven, eight thirty seven M M. लेकिन ये अभी लेटेस्ट में आप लोग का ये चेंज हो गया, ये पुराना क्वेश्चन है, उसी हिसाब से आप लोग का शॉप रिन्यूअल साइज अभी लेटेस्ट में eight thirty four M M हो गया है, इसको याद रखिए। लेकिन पुराने क्वेश्चन के अनुसार यहीं पर 837 सही है। लेटेस्ट में सर्कुलर आ गया, जैसे कि आप लोग का, अ, मिनिमम शॉप इशू साइज हो जाएगा आप लोग का eight thirty four M M I C F coach wheel के लिए। Capacity of air reservoir of I C F coach, I C F coach के लिए ये देखिए आप लोग का 200 लीटर हो जाएगा ऑक्सिलरी रिजर्वर का कैपेसिटी। इसी हिसाब से आई-, आप लोग का एल एच बी कोच में अलग-अलग रहता है, जैसे कि एयर टैंक इसमें रहेगा आप लोग का ब्रेकिंग के लिए एल एच बी कोच में देख लीजिए, ये तो आई सी एफ कोच के लिए देख लिए हैं। एल एच बी कोच के लिए आप लोग का जो ऑक्सिलरी रिजर्वर रहेगा, जैसे कि ब्रेकिंग पर्पज के लिए आप लोग का ब्रेकिंग पर्पज के लिए ब्रेकिंग के लिए 125 लीटर एयर का कैपेसिटी। उसी हिसाब से आप लोग का टॉयलेट पर्पज के लिए ये भी क्वेश्चन आ रहा है, याद रखिए, टॉयलेट पर्पज के लिए 75 लीटर और आप लोग का एयर स्प्रिंग के लिए, एयर स्प्रिंग के लिए याद रखिए आप लोग का 150 लीटर का ऑक्सिलरी रिजर्वर यूज होता है। इसी हिसाब से गुड्स में आप लोग का, गुड्स में वागन में आप लोग का 100 लीटर ऑक्सिलरी रिजर्वर का कैपेसिटी है, इसको भी याद रखिए। How many angle cocks are provided in ICF coach in twin pipe system. ये देखिए आप लोग का ट्विन पाइप सिस्टम में अगर आप लोग का एक कोच में देख लीजिए, कोच में देख लीजिए, जैसे कि दोनों तरफ आप लोग का B P F P, B P F P pipe रहेगा, तो इसमें आप लोग का जो एंगल का अरेंजमेंट होगा तो इसी हिसाब से आप लोग का दो, दो आप लोग का बीपी के लिए दो एंगल कक होगा, दो एफपी आप लोग का एयर होस पाइप के लिए, जैसे भी दो आप लोग का एफपी के लिए, दो बीपी के लिए आप लोग का एंगल कक रहेगा। उसी हिसाब से एक ट्विन पाइप सिस्टम में कोच में आप लोग का चार के मात्रा में रहेगा, दो बीपी पाइप के लिए दो एंगल कक, दो एफपी पाइप के लिए दो एंगल कक, ऐसे करके चार एंगल कक रहेगा, चार एयर हॉर्स पाइप भी रहेगा, इसको याद रखिए। In twin pipe system the air pressure should be, twin pipe system में एयर प्रेशर कितना होता है, रिपीटेड क्वेश्चन है, छः के जी होता है। जैसे आप लोग का एफ पी पाइप जिस, जिसका कि सप्लाई एयर में जाता है, ऑक्सिलरी रिजर्वर में जाता है, जो कि आप लोग का छः के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। ऑक्सिलरी रिजर्वर हमेशा फीड पाइप के माध्यम से ही चार्ज होता है, ये भी याद रखिए।
What is the thickness of roof sheet of ICF coach? ICF coach में रूफ शीट का थिकनेस पूछ रहा है, रिपीटेड क्वेश्चन है। ये देखिए ऑप्शन में चलेंगे, देख लीजिए 1.6 एम एम हो जाएगा आईसीएफ कोच का रूफ शीट का thickness. Maximum brake cylinder pressure in ICF coach, ये देखिए आईसीएफ कोच में मैक्सिमम ब्रेक सिलेंडर प्रेशर पूछा है, जो कि आप लोग का 3.8 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। इसी हिसाब से आप लोग का एलएचबी कोच में 3 केजी, ये याद रखें 3 KG per centimetre square. Total number of berth in AC three tier LHB coach, AC three tier LHB coach में ये देखिए 72 के मात्रा में आप लोग का बर्थ रहेगा, याद रखिए सीट रहेगा, बर्थ रहेगा 72 के मात्रा में। Sole bar of ICF coaches consist of, ये देखिए आईसीएफ कोच का सोल बार जेड सेक्शन होता है, उसी हिसाब से एलएचबी कोच में, एलएचबी कोच में आप लोग का सोल बार कौन सा सेक्शन रहेगा, सी सेक्शन रहेगा। ये भी क्वेश्चन आ रहा है, इसको भी याद रखिए। What type of brake block are use in ICF coaching stock? ICF coaching stock में आप लोग का जो BMBC bogie mounted brake cylinder system रहता है, इसमें के टाइप का आप लोग का यूज होता है, याद रखिए। तो इसी हिसाब से आप लोग का गुड्स में देखिए जो आप लोग का कन्वेंशनल गुड्स है उसमें आप लोग का एल टाइप लगेगा। उसी हिसाब से आप लोग का अगर बी एम बी एस है, बोगी माउंटेड ब्रेक सिस्टम है, ये वागन के लिए आप लोग का वागन के लिए अगर B M B S system है के टाइप लगेगा। और नॉर्मल जो वागन है कन्वेंशनल नॉर्मल या कन्वेंशनल जो होता है इसमें आप लोग का एल टाइप का ब्रेक ब्लॉक लगेगा, ये भी याद रखिए, ये गुड्स के लिए है। और कोचिंग के लिए जो आईसीएफ में आप लोग का क्या लगेगा, के टाइप का ब्रेक ब्लॉक लगेगा। What is the minimum oil level in dashpot? Dashpot में मिनिमम ऑयल लेवल 40 एम एम याद रखिए। इसमें आप लोग का जो यूज होता है, इसमें जो डैशपॉट में आप लोग जो डीपीओ करते हैं, डैशपॉट ऑयलिंग करते हैं, इसमें सर्वोलिन 68 ऑयल यूज किया जाता है, इसको भी याद रखिए। ये आप लोग का क्वेश्चन में बराबर आ रहा है, तो इसको याद रखिए। आप लोग का इसका जो ऑयल का लेवल होगा, ऑयल का हाइट होगा 40 एम एम होगा। और इसमें आप लोग का सर्वोलिन, सर्वोलिन 68 यही ऑयल इसमें यूज किया जाता है।
What quantity of grease filled per axle box of S K F Mac bearing. अगर S K F Mac bearing है तो इसमें आप लोग का ग्रीस कितना क्वांटिटी में यूज होगा पर एक्सल बॉक्स पूछा है, तो एस के एफ आप लोग का बियरिंग के लिए होता है दो के जी होता है एस के एफ के लिए दो के जी, ये याद रखिए। Other than S K F, S K F को छोड़ के जो भी आप लोग का, अ, कंपनी का बियरिंग है इसमें आप लोग का one point seven five K G का यूज होता है, ये भी याद रखिए। जैसे कि आप लोग का, अ, एस के एफ में हो गया आप लोग का दो के जी, उसके बाद अदर कंपनी जैसे कि आप लोग का एन बी सी हो गया, एन बी सी एक कंपनी है, इसके बाद एफ ए जी फैग हो गया, ये सब में आप लोग का one point seven five K G grease पर एक्सेल बॉक्स में यूज होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। What type of roller bearing is fitted in I C F bogie? I C F bogie wheel में आप लोग का जो रोलर बियरिंग फिटिंग होता है वो double row self align spherical roller bearing use होता है। ऑप्शन बी के साथ चलिए, इसमें एस आर बी यूज होता है, सेल्फ आप लोग का स्फेरिकल रोलर बियरिंग यूज होता है जो कि double row self align spherical roller bearing use होता है। ऑप्शन बी के साथ चलिए। Which of the following are attended for corrosion repair? Corrosion repair जो करते हैं, क्या क्या चीज़ करोजन रिपेयर करते हैं आप लोग का जो कि सोलबार, सोलबार में करोजन आ गया, इसको रिपेयरिंग करना है, हेड स्टॉक का रिपेयरिंग करते हैं, टॉप फ्लोर का रिपेयरिंग करते हैं, तो इसमें आप लोग का ऑप्शन डी होगा, ऑल ऑफ the above हो जाएगा। Which test is done on spring? Spring में कौन सा टेस्ट करते हैं? स्प्रिंग में हम लोग मैग्नाफ्लक्स टेस्ट करते हैं, याद रखिए स्प्रिंग में हम लोग मैग्नाफ्लक्स टेस्ट करते हैं। ये आप लोग का एनडीटी टेस्ट है, नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है, इसको एनडीटी टेस्ट भी बोला जाता है। <coughs> नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेस्ट है, जिसमें कि हम लोग क्रैक देखते हैं, कोरोजन देखते हैं, कैविटी देखते हैं, पिटिंग देखते हैं, ये सब आइडेंटिफाई होता है। तो आप लोग का जो कॉयल स्प्रिंग होता है इसमें मैग्नाफ्लक्स जो टेस्ट होता है स्प्रिंग में, तो ये इससे पता चलता है, आप लोग का क्रैक पता चलता है, कोरोजन भी पता चलता है, कैविटी पता चलता है और पिटिंग चल, भी पता चलता है, जो कि एक तो मैग्नेफ्लक्स टेस्ट जो है एक तो नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है, एनडीटी टेस्ट है, ये भी याद रखिए।
In coach the load transmission takes place through, coaching में, कोच में लोड जो ट्रांसमिशन होता है, तो ये ट्रांसमिशन जो होता है साइड बियरर के माध्यम से होता है। उसी हिसाब से वागन में आप लोग का वागन में गुड्स में याद रखिए सीपी के माध्यम से होता है, सेंटर पिवट के माध्यम से ही आप लोग का लोड ट्रांसमिशन होता है वागन में, लेकिन कोचिंग में साइड बियरर के माध्यम से होता है। What do you mean by F R P? ये देखिए आप लोग का अभी एम एस सीट के बदले एफ आर पी सीट सब आप लोग का टॉयलेट जो सिस्टम है उसमें आप लोग का लग रहा है एफ आर पी सीट लग रहा है, तो एफ आर पी का पूर्ण रूप क्या है, फाइबर रेनफोर्स्ड प्लास्टिक। ये हो जाएगा आप लोग का फाइबर रेनफोर्स्ड प्लास्टिक। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, एकदम गलती मत कीजिए, ऑप्शन बी के साथ चलिए। What defect is detected in U S T test? Ultrasonic test इसका पूर्ण रूप होता है। तो अल्ट्रासोनिक टेस्ट जो अल्ट्रासोनिक टेस्ट होता है इसमें आप लोग का इंटरनल क्रैक्स इसमें हम लोग डिटेक्ट करते हैं, जांच करते हैं, याद रखिए। The maximum standard buffer height above rail level to the centre of buffer, तो यहीं पर आप लोग का क्या पूछ रहे हैं, मैक्सिमम स्टैंडर्ड बफर हाइट पूछ रहे हैं, जो कि आप लोग का ग्यारह सौ पाँच एम एम होता है। और मिनिमम जहाँ पूछेगा मिनिमम आप लोग का हज़ार तीस होता है, याद रखिए हज़ार तीस एम एम होगा मिनिमम और ग्यारह सौ पाँच होगा maximum. L H B coaches are provided with what type of bearing? L H B coach में कौन सा बियरिंग रहता है, रिपीटेड क्वेश्चन है, सी टी आर बी रहता है, कैट्रिज टेपर रोलर बियरिंग। उसी हिसाब से आप लोग का आई सी एफ कोच में एस आर बी यूज होता है, ये भी याद रखिए। आई सी एफ कोच में रहता है एस आर बी रहता है, स्फेरिकल रोलर बियरिंग रहता है, याद रखिए। Which of the following quantity measured in kelvin? ये देखिए आप लोग का यहीं पर जो नीचे दिया गया जो ऑप्शन में कौन सा आप लोग का क्वांटिटी है जिससे कि हम लोग केल्विन में मापते हैं, तो यहीं पर हो जाएगा टेम्परेचर हो जाएगा। आप लोग का टेम्परेचर का एक यूनिट होता है केल्विन होता है, याद रखिए। तो टेम्परेचर आप लोग का जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर का यूनिट भी आप लोग का जानना जरूरी है, जैसे कि केल्विन हो गया, उसके बाद आप लोग का डिग्री सेल्सियस हो गया या डिग्री सेंटीग्रेड हो गया, उसके बाद डिग्री आप लोग का फ़ारेनहाइट हो गया, ये भी यूनिट है। उसके बाद रियूमर हो गया। तो जैसे कि kelvin, degree Celsius, degree Fahrenheit, Reaumur, ये सब आप लोग का टेम्परेचर का यूनिट है, इसको भी याद रखिए। तो यहीं पर ऑप्शन के अनुसार देखिए टेम्परेचर जो हम लोग मेजरमेंट करेंगे ये आप लोग का केल्विन स्केल में यूज करेंगे। तो आप लोग का केल्विन जो है ये टेम्परेचर का एक यूनिट है, टेम्परेचर का एक यूनिट है केल्विन, केल्विन स्केल में मेजरमेंट होता है।
One quintal how many kgs, in one quintal how many kgs. आप लोग का देखिए एक क्विंटल में कितना केजी होता है, एक क्विंटल में आप लोग का सौ केजी होता है। और आप लोग का अगर वन टन पूछेगा, वन टन ये हो जाएगा आप लोग का हज़ार हो जाएगा, हज़ार के जी हो जाएगा, इसको भी याद रखिए। What the unit of velocity, velocity का यूनिट पूछा है, यहीं पर हो जाएगा वेलोसिटी का यूनिट मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। जैसे कि हम लोग जानते हैं वेलोसिटी, ये देखिए वेलोसिटी क्या होता है, वेलोसिटी आप लोग अगर फिजिक्स पढ़, पढ़े होंगे तो डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम होता है, याद रखिए डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम होता है। आप लोग का वेलोसिटी जो होता है डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम होता है, ये आप लोग का एक वेक्टर क्वांटिटी होता है। तो वेक्टर क्वांटिटी बोलने से आप लोग का इसमें डायरेक्शन भी रहेगा और इसका मैग्नीट्यूड भी रहेगा। तो इसी हिसाब से इसका आप लोग का जो यूनिट हो जाएगा, इसका यूनिट हो जाएगा, यूनिट आप लोग का मीटर पर ये आ जाएगा सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। डिस्टेंस बाय टाइम होता है वेलोसिटी का यूनिट। तो ये सॉरी फ्रेंड्स एक यूनिट इसमें कुछ गलत हो रहा है, ये आप लोग का 28 का, ये देखिए जो वेलोसिटी का यूनिट होगा आप लोग का मीटर पर सेकंड होगा, याद रखिए ये हो जाएगा आप लोग का मीटर पर सेकंड हो जाएगा। ऑप्शन ए के साथ चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Bearings are named according to the shape of, ये देखिए यहीं पर आप लोग का पूछ रहा है कि बियरिंग जो है, बियरिंग का जो नामकरण होगा तो ये किसके अनुसार होगा, कि जैसे कि हम लोग जानते हैं स्फेरिकल रोलर बियरिंग हो गया, कैट्रिज टेपर रोलर बियरिंग हो गया। आप लोग का बियरिंग का जो अलग-अलग टाइप का बियरिंग है, जैसे कि स्फेरिकल रोलर बियरिंग हो गया, उसके बाद आप लोग का सी टी आर बी हो गया, कैट्रिज टेपर रोलर बियरिंग हो गया, उसके बाद आप लोग का सिलिंड्रिकल बियरिंग हो गया, नीडल बियरिंग हो गया। तो ये एक एक टाइप से बियरिंग का, तो इसका जो नामकरण करते हैं किसके अनुसार, किसको लेके ही नामकरण करते हैं, ये आप लोग रोलर को लेके ही नामकरण करते हैं, रोलर के अनुसार ही आप लोग का बियरिंग का नामकरण होता है, ये याद रखिए। What is the amount of oil per despot in 40 M M depth in modified guide arrangement. ये देखिए जो मॉडिफाइड गाइड अरेंजमेंट है इसमें आप लोग का जो <clears throat> ऑयल आप लोग का यूज होगा पर डेस्पट में, जिसका कि आप लोग का डेप्थ या आप लोग का जो ऑयल का हाइट 40 एम एम रहेगा, इसमें कितना ऑयल यूज करेंगे, जो सर्वोलाइन 68 यूज करते हैं, ये होगा मॉडिफाइड गाइड अरेंजमेंट में 1.6 लीटर यूज करते हैं। जैसे कि ये आप लोग का 1.4 टू 1.6 लीटर मैक्सिमम ऑयल, अ, आप लोग का टॉपअप किया जाता है, ये भी याद रखिए। Total number of brake cylinder पर बॉगी इन आईसीएफ कोच, ये देखिए यहीं पर आप लोग का आईसीएफ कोच में टोटल ब्रेक सिलेंडर के संख्या पूछ रहे हैं, तो एक एक बॉगी, दो बॉगी, दो बॉगी में दो दो करके चार के मात्रा में आप लोग का ब्रेक सिलेंडर रहेगा आईसीएफ कोच में। ये देखिए आईसीएफ आप लोग का कोच में जो ब्रेक सिलेंडर रहेगा चार के मात्रा में रहेगा, तो इसमें आप लोग का आठ इंच का या दो सौ तीन एम एम का आप लोग का जो इसका डायमीटर रहेगा ब्रेक सिलेंडर का, जो कि आईसीएफ कोच में यूज होता है, बॉगी माउंटेड ब्रेक सिलेंडर, जो कि आप लोग का साइज इंच में आठ इंच होगा या एम एम में आप लोग का दो सौ तीन एम एम होगा, ये भी याद रखिए। What mechanism is provided to control the speed of the coach by transferring the braking force from brake cylinder to wheel tread? ये देखिए आप लोग का कोच में जो ब्रेकिंग सिस्टम यूज होता है, जैसे कि आप लोग का ब्रेकिंग फोर्स ब्रेक सिलेंडर से कहाँ जाता है, व्हील ट्रेड में जाता है। तो ये जो सिस्टम होता है, फुल्ली जो सिस्टम होता है, ये सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रेक रिगिंग सिस्टम बोलते हैं। इसके माध्यम से ही कोई भी कोच में आप लोग का ब्रेक लगता है, तो ये सिस्टम को ब्रेक रिगिंग सिस्टम बोला जाता है, याद रखिए। ऑप्शन ए के साथ चलिए। G S and S L R coach brake cylinder है stroke length of dash M M. ये देखिए यहीं पर आप लोग का जीएस हो गया, एसएलआर हो गया, इसमें आप लोग का, अ, जो स्ट्रोक पूछ रहा है, पिस्टन स्ट्रोक पूछ रहा है, तो कितना होगा जीएस एसएलआर आप लोग का आईसीएफ कोच में मेनली आप लोग का जो पिस्टन स्ट्रोक होता है, ये देखिए ऑप्शन में चलते हैं, ये आप लोग का थर्टी टू एम एम होता है पिस्टन स्ट्रोक आईसीएफ कोच के लिए, याद रखिए। The diameter below which the brake gear connection is shifted to next inner hole of the connecting link. ये देखिए आईसीएफ कोच में जो कनेक्टिंग लिंक होगा तो उसका हम लोग, अ, जो होल चेंज करेंगे, तो इसमें आप लोग का व्हील का डायमीटर कितना हो जाने से इसको हो-, होल को चेंज करेंगे, नेक्स्ट होल में चेंज करेंगे। ये गियर, आप लोग का ब्रेक गियर पिन का जो सिस्टम है इसको नेक्स्ट होल में, नेक्स्ट इनर होल में कनेक्टिंग लिंक का पिन को आप लोग खोल के लगाएंगे, होल चेंज करेंगे, तो ये आप लोग का व्हील का डायमीटर कितना होगा तब जाके ये करेंगे, तो ये हो जाएगा आप लोग का व्हील का डाया अगर 839 एम एम हो जाता है या इससे नीचे हो जाता है तो ब्रेक गियर कनेक्शन को हम लोग नेक्स्ट होल में चेंज करते हैं।
In B M B C the size of the brake cylinder, ये देखिए ऊपर में ये आप लोग का डिस्कशन हो रहा था। बॉगी माउंटेड ब्रेक सिस्टम जो आप लोग का bogie mounted brake cylinder system में आप लोग का बी एम बी सी जिसको कि हम लोग पूर्ण रूप होता है बॉगी माउंटेड ब्रेक सिलेंडर। तो इसमें हम लोग जो पिस्टन यूज सॉरी जो सिलेंडर यूज करते हैं, इसका डायमीटर जो होता है कि कितना होता है, आठ इंच का होता है, या आप लोग का दो सौ तीन एम एम का होता है। इसको याद रखिए, ऑप्शन ए के साथ चलिए। Which type of dart collector are used in bogie mounted passenger coach. Dart collector जो यूज करते हैं, ये देखिए आप लोग का सेंट्रीफ्यूगल डार्ट कलेक्टर होता है जो कि टू वे होता है, ये भी याद रखें, two way centrifugal C F centrifugal dart collector D C, ये यूज करते हैं आप लोग का बॉगी माउंटेड पैसेंजर कोचेस में। नेक्स्ट चलते हैं, one litre is equal to, ये देखिए यहाँ कन्वर्सन पूछा है, एक लीटर को आप लोग कन्वर्ट करेंगे तो कितना होगा, एक लीटर को कन्वर्ट करने से हज़ार सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। अगर इसको हम लोग कन्वर्ट कर देंगे तो आप लोग का एक लीटर को कन्वर्ट करने से हज़ार सेंटीमीटर क्यूब होगा। नेक्स्ट चलते हैं, the lowest prime number is, सबसे छोटा आप लोग का मौलिक संख्या प्राइम नंबर पूछा है, तो प्राइम नंबर क्या होता है, प्राइम नंबर जो होता है ये आप लोग का खुद से डिवाइड होता है या एक से डिवाइड होता है, जिसमें कि आप लोग का देखिए सबसे छोटा लोएस्ट जो प्राइम नंबर दो हो जाएगा। Women railway servant having minor children below the age of dash year may be granted child care leave. ये देखिए आप लोग का जो फीमेल जो रेलवे एम्प्लॉय रहेंगे, इसमें आप लोग का जो चाइल्ड केयर लीव दिया जाएगा, चाइल्ड केयर लीव दिया जाएगा, तो उनका जो रहेंगे बच्चे रहेंगे उनका आप लोग का अठारह साल से जो रहेंगे, अठारह साल तक, अठारह साल से नीचे जो रहेंगे उन्हीं बच्चे के लिए ही चाइल्ड केयर लीव दिया जाता है। आप लोग का दो साल का चाइल्ड केयर लीव दिया जाता है, ये भी याद रखिए। तो ये आप लोग का below the age of eighteen years बोल रहे हैं, एटीन ईयर्स से नीचे उन लोग का बच्चों के लिए दिया जाता है चाइल्ड केयर लीव, जो कि दो साल के लिए दिया जाता है, याद रखिए। ये हो जाएगा आप लोग का ऑप्शन डी हो जाएगा। How many sets of PTO issued to railway employees, privilege ticket order जो होता है कितना सेट में दिया जाता है, ये देखिए गैजेटेड हो या नॉन गैजेटेड हो, आप लोग का डेट ऑफ अपॉइंटमेंट से चार के संख्या में, चार सेट के संख्या में आप लोग का पीटीओ दिया जाता है, याद रखिए।
How many days of L H A P can be accumulated by an employee in his service life? कर्मचारी उसके सेवा जीवन में कितने दिनों तक एल एच बी जमा कर सकता है, किया जा सकता है? ये देखिए 300 दिन का, सॉरी फ्रेंड्स, ये एल एच ए पी पूछा है। अगर एल ए पी होता है, एल ए पी होता है, एल ए पी के लिए ये 300 दिन होता है। और आप लोग का एल एच ए पी जो होता है, leave with half average pay L H A P जो होता है ये अनलिमिटेड होता है। क्वेश्चन थोड़ा देख के ही इसका आंसर दीजिए, नहीं तो गलती हो जाएगा। तो यहीं पर आप लोग का ये देखिए एल एच ए पी के पूछा है, एल एच ए पी के बारे में पूछा है, इसलिए ये अनलिमिटेड हो जाएगा। और ये एल ए पी होने से आप लोग का 300 दिन का एल ए पी आप लोग जमा कर सकते हैं पूरे सर्विस के दौरान। Group C employee how many set of privilege pass is available for first five year service. देखिए ग्रुप सी जो एम्प्लॉई रहेंगे पहला पाँच साल के लिए उनको एक सेट में मिलेगा, उसके बाद उन लोग को तीन सेट में आप लोग का पास मिलता है। ये भी याद रखिए, ग्रुप सी हो या ग्रुप डी स्टाफ हो, पाँच साल तक उन लोग को एक सेट मिलेगा, उसके बाद उन लोग को पाँच साल के बाद तीन सेट आप लोग का प्रिविलेज पास मिलेगा। Appeal should be given within a period of dash days from the date of order of punishment. Appeal सजा के आदेश की तारीख से डैश दिनों के अवधि के भीतर दी जानी चाहिए। तो ये आप लोग का जो आप लोग का अपील करेंगे, अपील आप लोग का within forty five days from the date of punishment, punishment देने के आप लोग का पैंतालीस दिन के अंतर्गत आप लोग का अपील जमा करना है, अपील करना है। ऑप्शन डी के साथ चलिए। What is the condemning limit of L H B wheel diameter? L H B wheel diameter का कंडमिंग लिमिट ये देखिए आठ सौ पैंतालीस में, जो कि ओल्ड क्वेश्चन है इसलिए है। अभी न्यू आप लोग का नया क्वेश्चन में आप लोग का ये eight fifty five M M आएगा। अभी लेटेस्ट सर्कुलर के अनुसार ये अपग्रेड होकर आठ सौ पचपन एम एम हो जाएगा। तो याद रखिए आप लोग का एल एच बी आप लोग का जो व्हील है उसका condemning diameter eight fifty five M M. How many brake discs are available in one axle of L H B coach? एक एक्सल में आप लोग का दो के संख्या, ये देखिए एक एक्सल होगा, दोनों ये व्हील मेन व्हील हो गया, ये हो गया आप लोग का डिस्क हो गया, दो ब्रेक डिस्क हो गया। तो इसे सबसे एक एक्सल में आप लोग का दो के संख्या में क्या रहेगा, ब्रेक डिस्क रहेगा, जो कि एल एच बी कोच में आप लोग का डिस्क ब्रेक ब्रेकिंग सिस्टम यूज होता है। और ब्रेक डिस्क का जो आप लोग का ब्रेक डिस्क, इसका जो डायमीटर होता है ये भी आता है एग्जाम में, 640 एम एम होता है, ये याद रखिए। और इस, इसका जो थिकनेस होता है ये भी आप लोग का क्वेश्चन में आता है, थिकनेस, थिकनेस होने से 110 एम एम होगा, 110 एम एम होगा, ये भी याद रखिए। How many brake cylinders are available in L H B coach. एक एल एच बी कोच में 8 की मात्रा में, 8 की संख्या में आप लोग का ब्रेक सिलेंडर रहता है, जिसका कि आप लोग का डायमीटर जो रहेगा ये 10 इंच का रहेगा या 255 एम एम, ये भी याद रखिए। The principle of interchangeability is normally employed for, ये देखिए यहीं पर बोल रहा है आप लोग का कि बी विनिमयता का सिद्धांत सामान्य, यहीं पर पूछ रहा है the principle of interchangeability is normally employed for, ये क्या होगा, ये आप लोग का देखिए मास प्रोडक्शन के लिए भी होगा, production of identical parts, identical parts जो प्रोडक्शन करेंगे उसके लिए भी होगा, parts within prescribed limit size, जो भी पार्ट्स प्रोडक्शन करेंगे लिमिट साइज में होगा, ये ऑल ऑफ द एबव हो जाएगा। जो आप लोग का द प्रिंसिपल जो इंटरचेंजेबिलिटी का आप लोग का ये इसको एम्प्लॉयड किया जाता है, ये मास प्रोडक्शन के लिए भी होता है। इसके बाद आप लोग का मास प्रोडक्शन के, के लिए भी होगा, प्रोडक्शन ऑफ आइडेंटिकल पार्ट्स के लिए भी होगा, parts within prescribed limit के लिए भी होगा, और ये हो जाएगा तो all of the above option D के साथ चलिए। 1 माइक्रन इज इक्वल टू, ये देखिए 1 माइक्रन कितना मिलीमीटर होता है ये भी आप लोग का पूछा है, तो ये हो जाएगा आप लोग का वन बाय थाउजेंड मिलीमीटर हो जाएगा। यहीं पर देखिए 1 माइक्रन ये होता है आप लोग का one by one thousand millimetre, इसको हम लिख सकते हैं आप लोग का ten to the power minus three millimetre भी ये ऐसे ऑप्शन में भी देता है, ये याद रखिए, या इसको zero point zero zero one millimetre ये भी बोल सकते हैं। तो ये तीनों फॉर्मेट में याद रखिए, जैसे क्वेश्चन में आएगा उसी हिसाब से आंसर पुटअप कीजिए। Lubrication oil is used for, ये देखिए आप लोग का लुब्रिकेशन क्या चीज़ के लिए यूज किया जाता है, लुब्रिकेशन करने से आप लोग का मिनिमाइज फ्रिक्शन, फ्रिक्शन आप लोग का घटेगा, reduce wear, wear and tear भी घटेगा। इसके बाद एलिमिनेट हीट, हीट भी आप लोग का घट जाएगा। तो यही आपका यहीं पर हो जाएगा, ऑल ऑफ द एबव हो जाएगा।
नेक्स्ट चलते हैं, rusting of iron can be prevented by. ये देखिए जो जंग लग जाता है इसको कैसे रोका जाएगा, तो जंग रोकने के लिए आप लोग का जो रस्ट लगता है, कोरोजन होता है, ये रोकने के लिए आप लोग का पेंटिंग ये भी यूज किया जाता है, ऑयलिंग प्रोसेस ये भी यूज किया जाता है, ग्रीजिंग प्रोसेस, ग्रेसिंग या ग्रीजिंग प्रोसेस ये भी यूज किया जाता है। तो ऑप्शन डी के साथ चलिए। डीएफटी फुल फॉर्म, ये देखिए आप लोग का जो पेंटिंग जब भी करते हैं पेंट में एक वर्ड आता है या आप लोग का, तो ये वर्ड होता है डीएफटी होता है। तो इसका पूर्ण रूप जो होता है ड्राई फिल्म थिकनेस होता है। कोई भी आप लोग का जो पेंट करते हैं उसका जो थिकनेस मापा जाएगा ये आप लोग का डीएफटी मीटर से ही मापा जाएगा। ड्राई फिल्म थिकनेस जो होता है तो यही आप लोग का वर्ड, इसका आप लोग का पूर्ण रूप जो होता है डीएफटी का, ये रिलेटेड है पेंटिंग से और इसका आप लोग का पूर्ण रूप है dry film thickness. Option A के साथ चलिए। Present colour scheme of ICF coaches, ये देखिए प्रेजेंट जो आप लोग का जो कलर स्कीम है आईसीएफ कोचेस का, अभी जैसे कि उत्कृष्ट स्कीम आ गया है, उत्कृष्ट स्कीम, तो उत्कृष्ट स्कीम के अनुसार आप लोग चलेंगे तो ये देखिए आप लोग का ऑप्शन सी जो है apricot yellow and blood red. ये देखिए येलो कलर का आप लोग का एक्सटीरियर पेंटिंग देखिए, येलो कलर का आप लोग का पेंटिंग रहेगा और बीच में आप लोग का जो बैंड रहेगा ब्लड रेड या आप लोग का मैरून टाइप का आप लोग का रहेगा, बैंड रहेगा बीच में। तो ये आप लोग का जो है apricot yellow and blood red अभी लेटेस्ट जो आप लोग का आईसीएफ कोचेस के लिए कलर स्कीम है, याद रखिए। जैसे कि पहले आप लोग का ब्लू कलर का यूज होता था, आप लोग का ऑक्सफोर्ड ब्लू और साटिन ब्लू का यूज होता है होता था, लेकिन अभी आप लोग का एप्रिकट येलो और ब्लड रेड कलर, यही कलर आप लोग का आईसीएफ कोच का एक्सटीरियर पेंटिंग में यूज होता है कि जैसे कि ये लेटेस्ट कलर स्कीम है आईसीएफ कोच के लिए, जो कि उत्कृष्ट योजना के अनुसार ये कलर स्कीम रखा गया है। The safest ladder to use around electricity, ये देखिए आप लोग का सेफेस्ट लेडर आप लोग जो यूज करेंगे चढ़ने के लिए जो लेडर यूज करते हैं, सो सेफेस्ट क्या होगा आप लोग का, ये देखिए स्टील वाला होगा नहीं, एल्यूमिनियम भी होगा नहीं, आयरन होगा नहीं, आप लोग का वुड का जो आप लोग का लेडर रहेगा इलेक्ट्रिसिटी वर्क के लिए ये सेफ रहेगा, याद रखिए। Destruction tube is provided inside, destruction tube कहाँ पर रखा जाता है, ये बफर के अंदर रहता है, साइड बफर के अंदर। ये भी देखिए पहले वीडियो में डिस्कस हुआ है, याद रखिए। Coaches LHB coaches are fitted with which slide protection device to prevent, ये देखिए एलएचबी कोचेस are fitted with wheel slide protection device to prevent. इसमें W S P system use किया जाता है आप लोग का एल एच बी कोचेस में क्या चीज़ के लिए, ये आप लोग का स्किडिंग होने से बचाने के लिए इसको यूज किया जाता है। तो ये आप लोग का हो जाएगा ऑप्शन, ये देखिए ये हो जाएगा। L H B coaches are fitted with wheel slide protection device to prevent wheel from getting skid. आप लोग का चक्का को स्किडिंग होने से बचाने के लिए W S B system L H B coach में यूज किया जाता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आप लोग बढ़िया से प्रिपरेशन कीजिए। अगर वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो ज़रूर लाइक, कमेंट्स और शेयर कीजिए। जय हिंद दोस्तों।